And so, yeah, there are examples of people who have just turned these things around. And I'm, you know, I'm, we need a little bit more of that here.
और ऑस्ट्रेलियन ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन की पत्रकार Avani डायस अब अपने ही आरोपों में घिरती नजर आ रही हैं। हाल ही में डायस ने भारत सरकार पर गंभीर आरोप लगाए थे। Avani डायस ने सार्वजनिक मंचों से कहा था कि उन्हें भारत में चुनाव कवर करने की अनुमति नहीं दी गई, साथ ही उन्हें देश छोड़ने के लिए मजबूर किया गया। हालांकि Avani के पास जो कागजात हैं उनसे साफ पता चलता है कि उनके आरोप पूरी तरह से भ्रामक हैं। डायना द्वारा वीजा नियमों के उल्लंघन के बाद भी केंद्र सरकार ने उन्हें चुनाव कवर करने की अनुमति दी। Avani के पास भारत में रहने के लिए 20 अप्रैल 2024 तक का ही वैध वीजा था। 18 अप्रैल को Avani की ओर वीजा की तारीखों को आगे बढ़ाने के लिए अनुरोध किया गया, जिसे स्वीकृति भी मिल गई। व्यक्तिगत कारणों से Avani 20 अप्रैल को भारत से चली गई। जिस वक्त उन्होंने देश छोड़ा उस समय उन पर कागजात से संबंधित कोई दबाव नहीं था। चूंकि Avani की वीजा को विस्तार देने की प्रक्रिया विचाराधीन है, इसलिए उन्हें चुनाव को कवर करने की अनुमति नहीं दी गई। और ऑस्ट्रेलियन ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन से मेघना बाली और सोम पाटीदार को पहले ही चुनाव कवर करने के लिए अनुमति मिल गई है। Avani के भ्रामक आरोपों के बाद अब दुनिया भर के लोग उनकी निष्पक्षता पर सवाल उठाते नजर आ रहे हैं। और वहीं शराब घोटाले से जुड़ी अरविंद केजरीवाल की याचिका पर ईडी ने।